Hi everyone, welcome to this Golang series. तो आज का जो हमारा वीडियो है वो एरे के ऊपर होने वाला है। एरे के बारे में हम पढ़ने वाले हैं golang में। चूँकि मैंने सोचा था पहले हम कंडीशनल स्टेटमेंट एंड लूप्स को कवर करेंगे, उसके बाद हम एरे स्लाइस इन सब के ऊपर जाएंगे। बट आई थिंक आपका एरे को समझना ज़रूरी है लूप समझने से पहले। तो सी uh, हर एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में एरे का कॉन्सेप्ट होता है, बट uh, क्यों हम एरे यूज़ करते हैं? तो सबसे पहले तो मैं गूगल क्रोम पे मैंने ओपन किया हुआ है, ये कुछ डेटा टाइप से golang के। तो हमने बेसिकली इन सब के बारे में बात किया हुआ है, राइट। ये बेसिक डेटा टाइप्स के बारे में हमने बात किया हुआ है। तो नंबर्स को हम कैसे, नंबर्स का यूज़ करने के लिए हम int, float, u int eight and इन सारे डेटा टाइप्स का यूज़ करते हैं। सिमिलरली अगर आप किसी टेक्स्ट के साथ कुछ काम करना चाहते हो तो हम स्ट्रिंग डेटा टाइप का यूज़ करते हैं। एंड बूलियन का हम क्यों यूज़ करते हैं आपको पता है, ये दो वैल्यूज़ स्टोर करती है, ट्रू एंड फॉल्स। तो कंडीशन कोई अगर आपको चेक करनी है तो हम बूलियन का यूज़ करते हैं। अच्छा, सिर्फ इतने ही डेटा टाइप नहीं होते हैं, कुछ और भी डेटा टाइप्स होते हैं, लाइक एरे हो गया, स्ट्रक्ट हो गया, स्लाइस, मैप, फंक्शन, चैनल, इन सब के बारे में भी हम अपने आने वाले वीडियोस में देखने वाले हैं। बट अभी आज का जो हमारा टॉपिक है वो एरे के ऊपर होने वाला है, ठीक है। तो अच्छा, ये एरे और जो स्लाइस है ना वो बहुत सिमिलर है, तो हो सकता है मैं एरे पढ़ाते समय आपको थोड़ा सा स्लाइस का भी इंट्रोडक्शन दे दूँ, बट स्लाइस के लिए हमारा जो वीडियो होने वाला है वो डेडिकेटेड होने वाला है, ठीक है। तो अच्छा, एरे के लिए जानते हैं कि एरे की ज़रूरत क्या पड़ी एंड इसका क्या यूज़ होता है। तो सबसे पहले मैं अपना कोड एडिटर ओपन करता हूँ एंड uh, इस फाइल को मैं क्लोज़ करता हूँ एंड यहाँ पे मैं एक नया फोल्डर बनाता हूँ। ओके, एरे के नाम से बनाता हूँ, ठीक है। इस फोल्डर के अंदर मैं एक फाइल बनाता हूँ array डॉट go एंड इसको करता हूँ क्लोज। इसको टर्मिनल को लेके आता हूँ यहाँ पे। क्या हुआ, आजा। हम्म। तो सबसे पहले ही स्टार्ट करते हैं पैकेज मेन एंड फंक्शन जो होगा हमारा वो क्या होगा, मेन, ठीक है। और इसके अंदर हम एक प्रिंट स्टेटमेंट लिख देते हैं, क्या, एरेस, ठीक है। ओके, तो इस एरे की क्या ज़रूरत पड़ती है? तो सी लेट्स से आप किसी यूज़र, आप टेन यूज़र्स या टेन स्टूडेंट्स का आप नाम स्टोर करना चाहते हैं अपने प्रोग्राम में, तो आप कैसे करोगे? uh, क्या आप टेन डिफरेंट डिफरेंट वेरिएबल्स बनाओगे स्ट्रिंग का? uh, तो ये कॉम्प्लिकेटेड हो सकता है, राइट। जैसे जैसे uh, आई मीन जैसे जैसे डेटा की संख्या बढ़ेगी वैसे वैसे आप उतने वेरिएबल्स नहीं बना सकते, राइट। सो उस केस के लिए हम एरे का यूज़ करते हैं। लेट्स आप कलेक्शन ऑफ डेटा स्टोर करना चाहते हो, लेट्स आप दस स्टूडेंट्स का नाम या फिर सौ स्टूडेंट्स का नाम अगर आप स्टोर करना चाहते हो तो उस केस में हम इस एरे का यूज़ कर सकते हैं। एरे को बनाते समय आपको इस बात का ध्यान रखना है कि ये सिर्फ सेम टाइप के डेटा को ही स्टोर करता है। सेम टाइप का data in the sense, let's say अगर आप नाम स्टोर करना चाहते हो, टेन स्टूडेंट्स का अगर आप नाम स्टोर करना चाहते हो तो आप स्ट्रिंग टाइप का एरे बनाओगे एंड उस स्ट्रिंग टाइप के एरे में जो वैल्यूज़ होंगी, ठीक है, वो सिर्फ स्ट्रिंग्स होंगी, ठीक है। आप ऐसा नहीं कर सकते कि उसमें आपने नाम भी रखा एंड आपने कुछ इंट टाइप की भी वैल्यू स्टोर कर दी, ऐसा आप नहीं कर सकते। तो सेम डेटा टाइप की वैल्यूज़ को आप स्टोर कर सकते हैं, मतलब सेम डेटा टाइप के वैल्यू का कलेक्शन आप एरे में रख सकते हैं। अच्छा, uh, कुछ और बातों को जानना पड़ेगा एरे के बारे में, जैसे कि uh, जब भी आप कोई एरे बनाते हो तो उसका जो साइज़ होता है आपको पहले से ही तय करना पड़ता है, ठीक है, क्योंकि अभी हम स्टैटिक प्रोग्रामिंग कर रहे हैं, डायनामिक प्रोग्रामिंग नहीं कर रहे हैं, ठीक है। डायनामिक प्रोग्रामिंग भी सपोर्ट करता है गो, जिसमें हमें रन टाइम पे डाइन सी दो तरह की प्रोग्रामिंग होती है, ठीक है। तो सबसे पहले मैं आपको आ, आ, ये बताता हूँ कि एरेस आई मीन एरे का क्या यूज़ होता है, ठीक है। सो लेट्स से मैंने आपको क्या बोला कि पहले इसका लेंथ हमें डिसाइड करना पड़ेगा। तो लेट्स आप स्ट्रिंग टाइप का अगर एरे बनाते हो, स्ट्रिंग टाइप का एरे बनाते हो, ठीक है, तो ये कुछ लिस्ट की तरह ऐसा होगा जिसमें आप क्या कर सकते हो, डबल कोट्स के अंदर आप किसी यूज़र वन का नाम लिखोगे, देन यूज़र टू का नाम लिखोगे, ऐसे मतलब uh, जितने आप चाहो उतने लिख सकते हो एंड ये ऐसे कुछ क्लोज होता है। तो ये एक लिस्ट की तरह आप इसको बना सकते हो, ठीक है। और मैंने जैसे बोला कि ये होता है स्टैटिक। स्टैटिक का मतलब क्या हुआ, आई मीन एरे जो होता है इसका जो लेंथ होता है हमको पहले से ही बताना पड़ता है कंपाइलर को। किसी हम फाइव के साइज़ का एरे बनाना चाहते हैं, फिर सिक्स के साइज़ का एरे बनाना चाहते हैं। आप रन टाइम पे सी प्रोग्राम रन करने के बाद बीच में लेट्स रन टाइम पे, ठीक है, अभी आपने साइज़ बनाया थ्री, बट हो सकता है रन टाइम पे आप यूज़र से इनपुट लोगे और यूज़र ने फाइव नेम इनपुट कर दिया, ठीक है, तो आप पाँच डेटा स्टोर करना चाहोगे इस एरे में तो आप नहीं कर सकते, क्योंकि रन टाइम पे ये मेमोरी एलोकेशन नहीं होता है एरे में। उसके लिए स्लाइस है जिसका हम जिसके बारे में हम पढ़ेंगे, उसके आई मीन उसके लिए मैं एक अलग से वीडियो बनाऊंगा। बट एरे के केस में जस्ट आपको इतना याद रखना है कि इसका जो साइज़ होता है फिक्स होता है, आपको पहले से ही इसका साइज़ बताना पड़ता है, ठीक है। अब जानते हैं इसका डिक्लेरेशन कैसे करते हैं। तो आ, कोई भी अगर आपको एरे को डिक्लेयर करना है तो आप कुछ ऐसा डिक्लेयर कर सकते हो। सबसे पहले वेर कीवर्ड आपको लिखना है, देन एरे का नाम लिखना है, लेट्स मैं ए आर आर लिखता हूँ, एंड उसके बाद आपको ये ब्रैकेट देना है।
इस ब्रैकेट के अंदर आप चाहो तो आपको साइज़ बताना पड़ेगा, ठीक है, अपने एरे का, लाइक कितने साइज़ का एरे रखना चाहते हो। तो लेट्स से मैं अभी के लिए वन रखता हूँ एंड यहाँ पे मैं रखता हूँ इंट एंड आपको एक, आप जस्ट ऐसे दे दोगे तो यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, array declared but not use, ठीक है। तो आप ऐसे कुछ एरे को डिक्लेयर कर सकते हो। लेट्स से आप डिक्लेयर करते समय इसके अंदर वैल्यू भी देना चाहते हो तो आप जस्ट इक्वल टू करो एंड uh, इसके अंदर आप uh, ये कुछ वैल्यू दे सकते हो फाइव जैसे, लाइक uh, यहाँ पे आपको ये वैल्यू देने से पहले uh, कुछ ऐसा लिखना पड़ेगा, ठीक है। एंड अगर मैं इस एरे को प्रिंट करूँ तो क्या होने वाला है, मुझे क्या मिला, फाइव, ठीक है। तो आप कुछ इस तरह से स्टोर करते हो। अच्छा, आप एक और भी काम कर सकते हो, चूँकि हमने यहाँ पे ऑलरेडी आई मीन आप यहाँ पे चाहो तो इस वेयर कीवर्ड को ओमिट कर सकते हो, ठीक है। कैसे आप वेयर कीवर्ड को हटाओगे, uh, मैंने आपको ऑलरेडी बताया कि uh, आप चाहो तो इस तरह से वैल्यूज़ भी दे सकते हो। अगर आप वैल्यू नहीं देते हो, अगर जस्ट आप डिक्लेयर करके छोड़ देते हो तो आपने एक एरे क्रिएट कर लिया जिसका साइज़ है वन एंड बाय डिफ़ॉल्ट जो भी वैल्यू होती है एरे में, लेट्स आपने वन बनाया तो राइट, तो वन में कुछ तो वैल्यू होगी राइट, मतलब आपने इस, आप चाहो तो आप इसके अंदर एक एलिमेंट स्टोर कर सकते हो। लेट्स मैंने इसको टू बना दिया, ठीक है। तो अगर मैंने इसे टू बनाया, इसका साइज़ टू हो गया, तो मैं इसमें क्या कर सकता हूँ, मैं इसमें दो वैल्यूज़ स्टोर कर सकता हूँ, लाइक फिफ्टी फाइव एंड फोर्टी फाइव, ठीक है। मैंने ये दो वैल्यूज़ स्टोर की एंड यहाँ पे मुझे देना पड़ेगा इसका डेटा टाइप एंड यहाँ पे मुझे देना पड़ेगा इसका साइज़। तो साइज़ क्या है, टू, राइट। तो मैंने यहाँ पे टू दे दिया। अगर मैं इसे रन करूँ तो सी यहाँ पे दो दो वैल्यूज़ इसके अंदर आ गई हैं, ठीक है। तो ये हम, मैं क्या कर रहा हूँ कि जब भी मैं ये एरे क्रिएट कर रहा हूँ, पहले आप इसका सिंटैक्स जान लें। वेयर कीवर्ड, एरे का नाम, इस ब्रैकेट के अंदर उस एरे का साइज़ एंड किस टाइप का आप एरे बना रही हैं, ये देना काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो लेट्स से मैं इंट टाइप का एरे बना रहा हूँ तो मैंने इंट लिखा, इसके अंदर सिर्फ हम इंटीजर वैल्यूज़ को ही स्टोर कर सकते हैं, ठीक है। तो मैंने इसका लेंथ दो लिखा है, इसका साइज़ जो है वो दो है, मतलब कि हम इसके अंदर दो वैल्यूज़ स्टोर कर सकते हैं इंट टाइप की। और इस तरह से आप कुछ कॉमा सेपरेटेड चाहो तो डायरेक्टली यहीं पे आप वैल्यूज़ को असाइन कर सकते हो, कुछ ऐसे। अदरवाइज़ आप क्या कर सकते हो कि एक और तरीका है, आप इस, इसको हटा दो, वेयर कीवर्ड को आप हटा दो, इसको भी हटा दो एंड यहाँ पे आप इसका यूज़ करो, ठीक है। ये ऑलरेडी हमने देखा शॉर्ट हैंड प्रॉपर्टी, राइट। आपको वेरिएबल का कुछ भी नहीं बताना पड़ता, बट राइट हैंड साइड में एरे के केस में आपको यहाँ पे इंट लिखना पड़ेगा, ठीक है, कि आप किस टाइप का बना रहे हो एरे।
तो आप कुछ ऐसे भी एरे को डिक्लेयर करोगे, अगर मैं इसे रन करूँ तो यहाँ पे ये रन हो गया, ठीक है। अगर आप डिक्लेयर करते समय वैल्यूज़ नहीं देना चाहते तो आपको क्या करना पड़ेगा, लेट्स से मैंने वैल्यूज़ को हटा दिया, यहाँ से इक्वल टू भी हटा देता हूँ, तब भी ये काम करेगा। बट बाय डिफ़ॉल्ट जो वैल्यूज़ होती हैं दो एलिमेंट्स में, लाइक हम दो एलिमेंट्स इसके अंदर एंटर करने वाले थे बट अभी तक हमने एंटर नहीं किया है, तो जो बाय डिफ़ॉल्ट वैल्यू होती है वो जीरो होती है। तो अगर मैं इसे रन करूँ तो आप देख सकते हो यहाँ पे जीरो जीरो है, ठीक है। अभी मैंने इसे क्लियर किया। आ, मैंने अभी आपको एक शॉर्ट हैंड प्रॉपर्टी बताई, राइट, कि आप कुछ ऐसे लिख सकते हो एरे इक्वल टू, लेट्स अब मैं स्ट्रिंग टाइप का कुछ वेरिएबल बनाना चाहता हूँ, ठीक है, स्ट्रिंग टाइप। मैंने यहाँ पे जस्ट ब्रैकेट दिया, यहाँ पे लिखा स्ट्रिंग एंड uh, यहाँ पे मैं चाहूँ तो वैल्यूज़ लिख सकता हूँ, लाइक लेट्स मैंने यहाँ पे लिखा यूज़र वन, ठीक है, कॉमा यूज़र टू, मैंने कुछ ऐसे लिखा, तो ये इट्स परफेक्टली फाइन। लेकिन अगर मैं इसे रन करूँ ये रन हो जाएगा, ठीक है, बट ये एरे नहीं है। इसे हम स्लाइस कहते हैं, जिसके बारे में हम आने वाले वीडियोस में देखेंगे। In case of array make sure कि आप जब भी बनाते हो आपको साइज़ देना ही पड़ेगा, नहीं देते हो अगर आप तो वो क्या बन जाएगा, वो बन जाएगा स्लाइस, ठीक है। तो कैसे डिफ्रेंशिएट करेंगे आप स्लाइस और एरे के बीच में, मैं अभी आपको दिखाता हूँ। लेट्स से मैंने यहाँ पे प्रिंट एल लिखा हुआ है, राइट, तो जस्ट मैं यहाँ पे प्रिंट एफ लिखता हूँ एंड लिखता हूँ एरे एंड यहाँ पे मैं इसका टाइप प्रिंट करता हूँ। तो आपको पता है मैं इसे टाइप प्रिंट कर सकते हैं, कॉमा देके, आप चाहो तो, आप चाहो तो, या फिर ऐसे कुछ लिख के एरे दे, एरो देके मैं चाहूँ तो यहाँ पे इसकी वैल्यू भी प्रिंट कर सकता हूँ परसेंट बी के थ्रू, ठीक है। और यहाँ पे मुझे दो दो प्लेस होल्डर देना पड़ेगा, परसेंट टी के लिए एरे एंड परसेंट बी के लिए भी एरे। तो it's totally fine, let's run it. तो आप यहाँ पे देख सकते हो कि ये जो एरे है इस टाइप का ऑब्जेक्ट है, ठीक है। आई मीन इसका जो टाइप है वो कुछ ऐसा है and user two, user one, user two ऐसा मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है, ठीक है। और सिमिलरली uh, अगर मैं जस्ट एक और बनाऊँ एरे टू बोल के एंड इसमें मैंने साइज़ ना दिया तो लेट्स से इसको मैं नेक्स्ट लाइन में प्रिंट करूँगा एरे टू एंड यहाँ पे जस्ट मैं array two and array two लिखता हूँ और यहाँ पे मैंने स्लैश एन दे दिया था कि ये न्यू लाइन से सेपरेटेड हो। अगर मैं इसे भी रन करूँ तो आप देख सकते हो कि दोनों का डेटा टाइप में क्या डिफरेंस है। आप देख रहे हो यहाँ पे साइज़ है, यहाँ पे साइज़ नहीं है, तो ये स्लाइस बन गया एंड ये जो है एरे बन गया। तो ये आपको ध्यान रखना है कि आप जब भी एरे बनाते हो तो आपको यहाँ पे ये साइज़ मेंशन करना होगा। But the in the most of the cases हम स्लाइस ही यूज़ करेंगे, बट स्लाइस के लिए आपका मेमोरी एलोकेशन जानना ज़रूरी है। तो अभी के लिए मैं स्लाइस नहीं, स्लाइस को मैं टच नहीं करने वाला, हम जस्ट अभी एरे के बारे में जानते हैं। ये आप जानो कि अगर हमें सिमिलर टाइप की वैल्यूज़ को स्टोर करना है तो आप एरे का यूज़ कर सकते हो, ठीक है।
लेट्स से इस एरे में आप आ, मैंने पहले ही कहा कि सिर्फ आप सिमिलर टाइप का ही जिस टाइप का आपने एरे बनाया उसी टाइप का आप डेटा इसमें रख सकते हो। अगर मैंने यहाँ पे वन रखा जो कि इन टाइप का है तो मुझे यहाँ पे क्या एरर मिल रहा है, can not use one untype int constant as string value in array और स्लाइस लिटरल, ठीक है। तो आप क्या कर सकते हो यहाँ पे आ, सिर्फ आ, क्या बोलते हैं स्ट्रिंग टाइप की ही वैल्यूज स्टोर कर सकते हो। ओके, अब हम एक्सेस करेंगे एक एक एलिमेंट। लेट्स से मैं सिर्फ इसका एक ही एलिमेंट प्रिंट करना चाहता हूँ, यूज़र वन, बाकी से मुझे कोई मतलब नहीं है। तो आप कैसे प्रिंट करोगे? तो उस केस में हम इंडेक्स यूज़ करते हैं। लेट्स से मैंने यहाँ प्रिंट एल लिखा, यहाँ पे एरे लिखा एंड यहाँ पे जस्ट मैं जीरो, जो भी इंडेक्सिंग होती है वो जीरो से स्टार्ट होती है। मैं आपको दिखाता हूँ कैसे। इसको मैं पहले क्लियर करता हूँ। लेट्स से आपने कोई भी एरे बनाया, राइट, तो आप यहाँ पे देख रहे हो अगर ये एरे प्रिंट हो रहा है तो किससे प्रिंट हो रहा है, स्पेस सेपरेटेड है, राइट, यहाँ पे कॉमा नहीं है। अगर आप पाइथन सी इन सब के बैकग्राउंड से आते हो तो एरे या फिर पाइथन में आप लिस्ट करोगे उस केस में कॉमा सेपरेटेड होते हैं, बट यहाँ पे ये स्पेस सेपरेटेड है, ओके नो प्रॉब्लम। तो जब भी ये एरे बनता है तो इनके कुछ इंडेक्स तय हो जाते हैं। जैसे पहला एलिमेंट है उसका इंडेक्स जीरो होगा, जो दूसरा इंडेक्स है उसका सॉरी जो दूसरा एलिमेंट है उसका इंडेक्स वन होगा, ठीक है, एंड सो ऑन। तो इंडेक्स जो होता है हमेशा जीरो से स्टार्ट होता है। तो अगर कभी भी आप यहाँ पे जीरो लिखते हो तो इसका मतलब है कि आप इसके पहले एलिमेंट को एक्सेस करना चाहते हो। लेट्स रन इट. तो यहाँ पे मुझे क्या मिला, यूज़र वन। सिमिलरली अगर आप यहाँ पे वन लिखते हो तो आपको क्या मिलेगा, यूज़र टू, ठीक है। अच्छा, अगर मैं यहाँ पे ये थ्री लिखूँ, टू लिखूँ तो मुझे यहाँ पे डायरेक्टली क्या एरर मिल रहा है, invalid argument is out of bound, ठीक है, index two is out of bound. इसका क्या मतलब हुआ कि इसका लेंथ ही दो है, बट आप आई मीन जीरो वन, हमने ऑलरेडी देखा कि हम जीरो वन से दो एलिमेंट्स को एक्सेस कर सकते हो, तो आप ये तीसरा एलिमेंट कैसे एक्सेस कर सकते हो जबकि इसका साइज़ ही नहीं है उतना, राइट। तो इस केस में हमें मिलता है एरर। तो अगर मैं इसे रन करूँ तो मुझे यहाँ पे क्या मिला, एरर मिला, ठीक है। तो ऐसे हम कुछ इंडेक्सिंग का यूज़ कर सकते हैं। अच्छा, मैं अब काम करता हूँ, मैं जस्ट यहाँ पे इंट लिखता हूँ, ठीक है, और यहाँ पे मैं कुछ वैल्यूज़ स्टोर करता हूँ, one comma two comma three comma eight comma nine comma five five comma four, ठीक है। मैंने कुछ ऐसे वैल्यूज़ को स्टोर करके रखा है। इसका साइज़ क्या है, one two three four five six seven, right. तो मुझे यहाँ पे सेवन लिखना पड़ेगा, ठीक है। एंड uh, यहाँ पे मुझे लिखना पड़ेगा F M T dot print L N और एरे अगर मैं प्रिंट करूँ तो मुझे कुछ ऐसा मिला। अच्छा, लेट्स सी ये मैं काउंट करके अगर मुझे सेवन लिखना है तो ये प्रॉब्लम भी हो सकता है, राइट। यहाँ पे बहुत सारे भी एलिमेंट्स हो सकते हैं। तो उस केस में आप क्या कर सकते हो, एक शॉर्ट हैंड प्रॉपर्टी आप यहाँ पे ऐसे कुछ ट्रिपल डॉट दे सकते हो। तो इससे क्या होगा, आपको साइज़ मेंशन करने की ज़रूरत नहीं है, ऑटोमेटिकली साइज़ ले लेगा। अच्छा, मैं इसका टाइप आपको प्रिंट करके दिखाता हूँ ये किस टाइप का है, तो आपको समझ में आएगा कि मैं क्या बोल रहा हूँ। लेट्स से मैं एरे प्रिंट करना चाहता हूँ, राइट। मैं यहाँ पे लिखूँगा एरे, इसका जो टाइप है वो, देन इसकी जो वैल्यू है वो, तो यहाँ पे कॉमा देके प्लेस होल्डर्स को चेंज करते हैं एरे से, ठीक है। Let's run it and check क्या आउटपुट मिलता है हमें। तो सी, इसने ऑटोमेटिकली क्या किया, सेवन इंट, मतलब इसने ऑटोमेटिकली साइज़ को ले लिया। तो यहाँ पे आप तीन डॉट लिखते हो तो ऑटोमेटिकली आप जितने चाहो उतने आप एलिमेंट्स यहाँ पे दे सकते हो और साइज़ ऑटोमेटिकली ले लिया जाएगा, ठीक है। ओके, सो ये काम एक हो गया। अच्छा, एक और भी आप काम कर सकते हो। लेट्स मैंने आपको इंडेक्सिंग के बारे में बताया, राइट। तो आप क्या कर सकते हो कि ये जस्ट मैं प्रिंट एफ को हटा के यहाँ पे प्रिंट एल एन लिखता हूँ, ठीक है, और यहाँ पे मैं एरे लिखता हूँ। एंड मैंने आपको बोला कि आप इंडेक्स के थ्रू चाहो तो सारे एलिमेंट्स को एक्सेस कर सकते हो। तो लाइक ये जीरो, लेट्स से मैं सिर्फ पहला, दूसरा और तीसरा, ये तीन एलिमेंट्स चाहता हूँ, बाकी सबको अभी के लिए नहीं चाहता। तो आप क्या कर सकते हो, यहाँ पे ये ऑपरेटर दे सकते हो एंड उसके बाद आप लिख सकते हो आ, मुझे कहाँ तक चाहिए, थ्री तक चाहिए, राइट। तो ये जीरो हो गया, वन हो गया, टू हो गया, हमें थ्री तक चाहिए, राइट। तो लेट्स राइट थ्री here, see one two three हमें मिल गया, ठीक है। तो आपने क्या देखा कि जीरो प्रिंट होगा, वन प्रिंट होगा, टू प्रिंट होगा एंड थ्री जो है वो इग्नोर हो जाएगा, राइट। आप समझ पा रहे हो मतलब क्या हुआ कि हमें तीन एलिमेंट्स चाहिए, ठीक है। आप ऐसा लिख सकते हो जीरो से तीन का मतलब हुआ हमें तीन एलिमेंट्स चाहिए, या फिर आप ये समझ सकते हो कि जो लास्ट का जो भी इंडेक्स है वो हर केस में क्या होने वाला है, स्किप होने वाला है। लेट्स अगर मैंने यहाँ पे वन लिख दिया तो अब क्या होगा, ये जीरो स्किप हो जाएगा, यहाँ पे आएगा ये like wait just a second, let's say ये हो गया जीरो, ये हो गया वन, ये हो गया टू, आप इंडेक्स समझ रहे हो, राइट, थ्री फोर फाइव सिक्स, तो ये इंडेक्सिंग है हर एक एरे की। तो अ, मैंने क्या बोला, वन से थ्री, वन से थ्री का मतलब क्या हुआ, ये वन हुआ मतलब टू, फिर ये थ्री, टू हुआ थ्री, तो टू और थ्री सिर्फ प्रिंट होगा, राइट। ये जो थ्री है वो इग्नोर हो जाएगा। मैंने आपको बोला लास्ट वाला जो भी आपने यहाँ पे लिखा हुआ है वो इग्नोर हो जाएगा। तो मैंने इसको सेव किया, लेट्स रन इट, तो मुझे क्या मिला, टू एंड थ्री। तो आई होप आप क्लियर हो। अ, अगर आप चाहो कि लेट्स से मैं चाहता हूँ कि मैं आगे के ये जो तीन इंडेक्स हैं इनको जस्ट मैं इग्नोर करना चाहता हूँ, बाकी सबको प्रिंट करना चाहता हूँ इन तीनों को छोड़ के, तो कैसे कर सकते हो आप? तो सबसे पहले कहाँ तक हमें इग्नोर करना है, थ्री तक, राइट। तो जीरो वन टू, मतलब टू के बाद हमें सारे एलिमेंट्स चाहिए, राइट। तो आप क्या लिख सकते हैं, टू लिख सकते हो एंड उसके बाद जस्ट ये लिख के छोड़ दो आप, ठीक है। तो मुझे क्या मिला, अ, अच्छा मुझे थ्री के बाद चाहिए था, राइट, तो मुझे यहाँ थ्री लिखना पड़ेगा, राइट।
मतलब आपको पता है कि यहाँ पे जो भी हम लिखेंगे वहाँ से स्टार्ट होगा। तो ये है ज़ीरो, ये है वन, ये है टू, तो इन तीनों को तो मुझे स्किप करना था, राइट। तो ये थ्री से स्टार्ट होगा। एंड अगर आपको लेंथ नहीं पता कि अरे आप चाहो तो यहाँ पे लेंथ मेंशन कर सकते हो, लाइक ये थ्री है तो फोर फाइव सिक्स, तो यहाँ पे आपको सिक्स ना लिख के सेवन एक एक्स्ट्रा लिखना पड़ेगा। आपको पता है कि लास्ट वाला जो इंडेक्स होता है वो क्या होता है, यहाँ पे जो भी हम लिखेंगे वो इग्नोर हो जाएगा। तो थ्री टू सिक्स जो भी है हमें सारी वैल्यूज़ मिल जाएंगी। तो सी हमें ये मिल गया, राइट। अदरवाइज़ अगर आप चाहते हो, आप यहाँ पे लेंथ नहीं लिखना चाहते हो तो आप क्या कर सकते हो, डायरेक्टली छोड़ दोगे तो ये ऑटोमेटिकली जितने वैल्यूज़ है सबको प्रिंट कर देगा, ठीक है। अ, अगर आप चाहो तो इसकी वैल्यूज़ को चेंज भी कर सकते हो, लाइक लेट्स से ये एरे लिखा हुआ है, राइट। तो इसका जो इंडेक्स है, लेट्स से मैं इसके इंडेक्स नंबर टू पे uh, कुछ वैल्यूज़ रखना चाहता हूँ। क्या वैल्यू रखना चाहता हूँ? सो लेट्स से ये है ज़ीरो, ये है वन, ये है टू, तो ये थ्री को मैं चेंज करके सेवन रखना चाहता हूँ, ठीक है। एंड अगर मैं अभी प्रिंट करूँ, ठीक है, इस एरे को, तो आप देख सकते हो हमें क्या मिलने वाला है, one two seven eight nine five four, ठीक है। तो आप चाहो तो ऐसे कुछ वैल्यूज़ को चेंज कर सकते हो, ओवरराइट कर सकते हो इंडेक्स का यूज़ करके, ठीक है। तो ये हमने देख लिया। एंड एक लास्ट चीज़, इन सबको मैं हटाता हूँ अभी के लिए। एंड लेट्स से अगर आपको इस एरे का लेंथ प्रिंट करना है तो आप कैसे प्रिंट करोगे, ठीक है। तो इस केस में हमारे पास एक फंक्शन होता है लेंथ नाम का, तो आप उसका यूज़ करो एंड उसके अंदर इस एरे को लिखो, तो जितना भी लेंथ होगा इस एरे का वो हमें मिल जाने वाला है। तो लेट सी यहाँ पे हमें एरे का लेंथ क्या मिला, सेवन। सो आई होप आपको एरे क्लियर है, आप इसके साथ खेलिए, प्रैक्टिस कीजिए। स्लाइस के बारे में हम बात करेंगे तो वहाँ पे हम बस मेमोरी एलोकेशन की बात करेंगे, थोड़े बहुत जो फीचर्स हैं उसके बारे में बात करेंगे। लाइक हमने यहाँ पे इंडेक्स से एक्सेस करना सीखा, राइट, वो स्लाइस में सब कुछ सेम है वहाँ पे। अ, तो आई आई थिंक मतलब ये जो सारी चीज़ें अभी मैंने आपको बताई स्लाइस के केस में हो सकता है मैं ना बताऊँ, but you will be able to understand, ठीक है। तो अभी के लिए आप एरे से स्टिक रहें, आपको समझना चाहिए कि एरे क्या होता है, इसका यूज़ कैसे होता है। अ, जो हमारी नेक्स्ट वीडियोस में हम लूप्स के बारे में पढ़ेंगे तो आप और भी बेहतर तरीके से देख पाओगे कि हम इन एरे की वैल्यूज़ का हम यूज़ कैसे कर सकते हैं, ठीक है। तब तक के लिए bye and thanks for watching this video.